BMC जिसने के कंगना रनाओत के खिलाफ इतना बड़ा कदम उठाया और कानून को अपने हाथ में लिया उनके इस कर्तूत को पहले भी कपिल शर्मा ने नोटिस किया और रिपोर्ट भी किया था जी हाँ कपिल शर्मा ने 2016 में ही उनके इस जूट में से परदा फाश करने की कोशिश की थी आप देख सकते हैं कपिल शर्मा का ये ट्वीट जो उनने 2016 में कहा था कि पिछले 5 साल से मैं 15 करोर इंकम टेक्स में दे रहा हूं पर फिर भी मुझे BMC को 5 लाक रुपए रिश्वत के तौर पर देना पढ़ रहा है मेरे ही ऑफिस बनवाने के लिए जिससे साफ पता चलता है कि ये आज नहीं बल्कि पहले से ही चलते आ रहा है और सबसे बड़ी बात ये कि इस ट्वीट को शिवसेना की MP प्रियंका चतुरवेदी डिलीट करते वे नजर आई जिनको की ये ट्वीट कपिल शर्मा ने टैग किया था और इसे के चलते अब BMC वाले ही नहीं बल्कि शिवसेना के पूरे टीम को भी सवाल क्या जा रहा है आपके क्या है राय इस पर कमिट कर आप अपने थौट्स हम तक जरूर पहुचाए और ऐसे ही लेटेस अपडेट्स के लिए सब सब्सक्राइब करना ना भूले